Good morning students, Singhal Academy by Usha Singhal में आपका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे chittiyon ki anoothi duniya. जैसा कि आप जानते हैं, जब हम किसी को संदेश देना चाहते हैं तो आज हमारे पास बहुत सारे साधन हैं, जैसे एसएमएस, फ़ोन, है ना, और भी हमारे पास ईमेल, फैक्स आदि बहुत सारे साधन हैं। लेकिन पहले ऐसा कुछ नहीं था। पहले हम चिट्ठियों के द्वारा ही अपने संदेशों को अपने संदेशों को एक से दूसरे तक पहुंचाते थे। तो आज हम इसी पाठ का अध्ययन करेंगे और समझेंगे पत्रों की उपयोगिता क्या है। पत्रों की दुनिया भी अजीबो-गरीब है और उसकी उपयोगिता हमें हमेशा से बनी रही है। पत्र जो काम कर सकते हैं वह संचार का आधुनिकतम साधन नहीं कर सकता है। पत्र जैसा संतोष फोन या एसएमएस का संदेश कहाँ दे सकता है। पत्र एक नया सिलसिला शुरू करते हैं और राजनीति, साहित्य तथा कला के क्षेत्रों में तमाम विवाद और नई घटनाओं की जड़ भी पत्र ही होते हैं। दुनिया का तमाम साहित्य पत्रों पर केंद्रित है और मानव सभ्यता के विकास में इन पत्रों ने अनूठी भूमिका निभाई है, भले ही उसका नाम अलग-अलग हो। पत्र को उर्दू में खत, संस्कृत में पत्र, कन्नड़ में कागद, तेलुगु तेलुगु में उत्तरम, जाबू और लेख तथा तमिल में कड़ित कहा जाता है। पत्र यादों को सहेज कर रखते हैं, इसमें किसी को कोई संदेह नहीं है। हर एक की अपनी पत्र लेखन कला है और हर एक के पत्र का अपना दायरा। दुनिया भर में रोज करोड़ों पत्र एक दूसरे को तलाशते तमाम ठिकानों तक पहुंचते हैं। भारत में ही रोज साढ़े चार करोड़ चिट्ठियां डाक में डाली जाती हैं, जो साबित करते हैं कि पत्र कितनी अहमियत रखते हैं। तो बच्चों, हमने इसमें पढ़ा कि पत्र हमारे लिए क्या अहमियत रखते हैं, यानी उनकी क्या खास बात है, उनकी क्या इम्पोर्टेंस हमारी लाइफ में है।
जब हम किसी को पत्र लिखते हैं तो पत्र में बहुत ही अधिक आत्मीयता होती है है ना? पत्रों को हम बार-बार पढ़ते हैं, पत्रों को सहेज कर रखते हैं और जो आजकल के आधुनिकतम साधन हैं वो पत्र का मुकाबला कहीं से कहीं तक भी नहीं कर सकते। और पहले ये साधन तो थे नहीं जो आज के साधन हैं, जैसे भाई जो भी संचार के साधन थे, तो पहले हमें अपना संदेश पहुंचाने के लिए पत्रों का सहारा लेना पड़ता था और हम पत्रों का बड़ा बेसब्री से इंतज़ार करते थे। आपने पिक्चर्स में देखा होगा कि अगर हमें अपना कोई संदेश पहुंचाना होता था तो उसमें पत्रों से भी पहले हरकारों का प्रयोग करते थे, जो दौड़ करके अपना संदेश, मतलब राजा का संदेश किसी दूसरे राजा तक पहुंचाते थे। ठीक है, अब आगे का देखते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सन उन्नीस सौ तिरपन में सही ही कहा था कि हजारों सालों तक संचार का साधन केवल हरकारे, रनर्स या फिर घोड़े, तेज घोड़े रहे हैं। उसके बाद पहिए आए, पर रेलवे और तार में भारी बदलाव आया। तार ने रेलों से भी तेज गति से संवाद पहुंचाने का सिलसिला शुरू किया। अब टेलीफोन, वायरलेस और आगे रेडार दुनिया बदल रहा है। जैसा कि हमने पहले बताया कि पहले हरकारों के द्वारा हम अपने संदेश को दूसरों तक पहुंचाते थे, उसके बाद पहियों का विकास हुआ। ये आपके विज्ञान के चमत्कार की बात हो रही है कि विज्ञान ने कितनी उन्नति की है कि सबसे पहले हम अपने संचार के साधनों के द्वारा किस प्रकार से हम पहुंचाते थे अपने संदेश, कि पहले केवल हम घोड़ों के द्वारा, हरकारों के द्वारा पहुंचाते थे, फिर उसके बाद पहियों का विकास हुआ तो काफ़ी बदलाव आया, उसके बाद रेलवे, तार, इससे बहुत ही अधिक बदलाव आया। अब टेलीफोन आ गए हैं, वायरलेस हो गए हैं और रेडार की दुनिया भी आ गई है। पिछले शताब्दी में पत्र लेखन ने एक कला का रूप ले लिया। इसके सुधार के साथ पत्रों को सही दिशा लेने के लिए, देने के लिए विशेष प्रयास किए गए। संस्कृति विकसित करने के लिए स्कूली पाठ्यक्रमों में पत्र लेखन का विषय भी शामिल किया गया। भारत ही नहीं, दुनिया के कई देशों में ये प्रयास चले और विश्व डाक संघ ने अपनी ओर से भी काफ़ी प्रयास किए। विश्व डाक संघ की ओर से 16 वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएँ आयोजित करने का सिलसिला उन्नीस से शुरू किया गया। यह सही है कि ख़ास तौर पर बड़े शहरों और महानगरों में संचार के साधनों के तेज विकास तथा अन्य कारणों से पत्रों की आवाजाही प्रवाहित हुई, प्रभावित हुई है, पर देहाती दुनिया आज भी चिट्ठियों से ही चल रही है। फैक्स, ईमेल, टेलीफोन तथा मोबाइल ने चिट्ठियों की तेज़ी को रोका है, पर व्यापारिक डाक की संख्या लगातार बढ़ रही है। इसमें बच्चों बताया गया है, जो पत्र लेखन है, पत्र लेखन यानी पत्र को लिखना भी एक कला है, उसको सीखना अत्यंत आवश्यक है। और जब उसको सीखना आवश्यक है तो उसके लिए हम, हमें बच्चों को पत्र कैसे लिखा जाए ये सिखाना भी आवश्यक है। और जब ये आवश्यक है तो उसके लिए स्कूलों में प्रतियोगिताएँ शुरू की गई। स्कूलों में उनको किस तरीके से पत्र को लिखा जाना है ये शुरू किया गया। डाक विभाग विभाग की ओर से भी बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स आए, जिसमें कि बच्चों की कंपटीशन हुए कि बच्चे किस प्रकार से पत्र लिखेंगे और किस प्रकार से बेटर तरीके से पत्र लिख सकते हैं। तो यह सिलसिला जो प्रतियोगिताओं का सिलसिला है, यह उन्नीस सौ बहत्तर में शुरू किया गया था। आप आज भी देखते हो कि आज भी आपको एग्ज़ाम में पत्र लेखन का एक प्रश्न ज़रूर आता है और वो करना भी अनिवार्य होता है। तो हम आपको स्कूलों में औपचारिक, अनौपचारिक दोनों प्रकार के पत्र सिखाते हैं, जिससे कि आपको पत्र लिखने का अच्छी प्रकार से ढंग आ सके। हालाँकि पत्रों की दुनिया अब थोड़ी सीमित हो गई है, क्योंकि अब फैक्स आ गया है, ईमेल आ गया है, टेलीफोन, मोबाइल, इन सब कारणों से हम चिट्ठियों का प्रयोग बहुत कम करते हैं। लेकिन व्यापार में चिट्ठियों का अभी भी उतना ही उपयोग है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। जहाँ तक पत्रों का सवाल है, अगर आप बारीकी से उसकी तह में जाएँ तो आपको ऐसा कोई नहीं मिलेगा जिसने कभी किसी को पत्र ना लिखा हो या ना लिखाया हो या पत्रों का बेसब्री से इंतज़ार ना किया हो। हमारे सैनिक तो पत्रों का जिस उत्सुकता से इंतज़ार करते हैं उसकी कोई मिसाल ही नहीं। एक दौर था जब लोग पत्रों का महीनों इंतज़ार करते थे, पर अब वह बात नहीं। परिवहन साधनों के विकास ने दूरी बहुत घटा दी है। पहले लोगों के लिए संचार का इकलौता साधन चिट्ठी ही थी, पर आज और भी साधन विकसित हो चुके हैं। तो देखिएगा बच्चों कि अगर तह का मतलब यानी अगर हम उसके बिल्कुल डेप्थ में जाएं तो हम देखते हैं, गहराई से अगर हम देखें तो हम देखते हैं कि कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं होगा जिसने कभी पत्र ना लिखा हो, और अगर उसने लिखा नहीं होगा तो लिखवाया ज़रूर होगा। अगर लिखवाया भी नहीं होगा तो उसने इंतज़ार अवश्य किया होगा कि आज तो हमारे किसी संबंधी का कोई पत्र आने वाला है, है ना। तो और हमारे जो सैनिक हैं, जो बॉर्डर पे हमारी रक्षा के लिए तैनात रहते हैं, वो तो बहुत ही उत्सुकता से पत्र का इंतज़ार करते हैं। उनके लिए तो पत्र एक ऐसा साधन है जिसका वो महीनों इंतज़ार करते हैं, है ना। परिवहन के जो साधन हैं उन्होंने दूरी को बहुत घटा दिया है, लेकिन पहले जो संचार का साधन था, इकलौता साधन, यानी अकेला एकमात्र साधन चिट्ठी ही थी। चिट्ठी को हम पत्र भी कहते हैं। कागज़, लेख, जाबू, है ना, ये सारे हमने विभिन्न लैंग्वेजों में देखा है, सुना है, पढ़ा है अभी पीछे। आज देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अपने पुरखों की चिट्ठियों को सहेज और संजोकर विरासत के रूप में रखे हुए हों, या फिर बड़े-बड़े लेखक, पत्रकारों, उद्यमी, कवि, प्रशासक, संन्यासी या किसान, इनकी पत्र रचनाएँ अपने आप में अनुसंधान का विषय है। अगर आज जैसे संचार साधन होते तो पंडित नेहरू अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को फोन करते, पर तब पिता के पत्र पुत्री के नाम नहीं लिखे जाते, जो देश के करोड़ों लोगों को प्रेरणा देते हैं। पत्रों को तो आप सहेज कर रख लेते हैं, पर एसएमएस संदेशों को आप जल्दी ही भूल जाते हैं। कितने संदेशों को आप सहेज कर रखते हैं। तमाम महान हस्तियों की तो सबसे बड़ी यादगार या धरोहर उनके द्वारा लिखे गए पत्र ही हैं। भारत में श्रेणी में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सबसे आगे रखा जा सकता है। दुनिया के तमाम संग्रहालय जानी मानी हस्तियों के पत्रों का अनूठा संकलन भी है। तमाम पत्र देश, काल और समाज को जानने समझने का असली पैमाना है। भारत में आज़ादी के पहले महासंग्राम के दिनों में जो कुछ अंग्रेज अफसरों ने अपने परिवारजनों को पत्र में लिखे, वे आगे चलकर बहुत महत्व की पुस्तक तक बन गए। इन पत्रों ने साबित किया कि यह संग्राम कितनी जमीनी मजबूती लिए हुए था। महात्मा गांधी के पास दुनिया भर से तमाम पत्र केवल महात्मा गांधी इंडिया लिखे आते थे और जहाँ भी रहते थे वहाँ तक पहुँच जाते थे, है ना। तो हम इसे देखते हैं, इसमें बताया गया है कि जो पत्र हैं वो हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण हैं कि अगर हम इन्हें बारीकी से देखें तो हमें कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं मिलेगा जिसने कभी कोई पत्र ना लिखा हो, कभी पत्र का इंतज़ार ना किया गया हो। अगर हम अपने पूर्वजों की तरफ देखें तो वहाँ तो एकमात्र साधन ही पत्र लेखन था। अगर हम बड़े-बड़े लेखकों को देखते हैं, पत्रकारों को देखते हैं, उद्यमियों को देखते हैं, कवियों को देखते हैं, प्रशासकों को देखते हैं, संन्यासी को देखते हैं या किसान को देखते हैं, इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं पत्र होती हैं। और पत्र अपने आप में एक रिसर्च का विषय है। अनुसंधान में रिसर्च यानी खोज करना वो एक अनुसंधान का विषय है। आप सोचिए, अगर उस समय में पत्र ना होते तो जब पंडित जवाहरलाल नेहरू जेल में रहे थे तो उन्होंने अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को पत्र लिखे थे। अगर उस समय पत्र ना होते और आधुनिकतम साधन होते तो वो पत्र क्यों लिखते? और वो पत्र आज भी सहेज कर रखे हुए हैं, है ना। उन पत्रों को हम आज भी पढ़ सकते हैं, आज भी देख सकते हैं। धन्यवाद फॉर वॉचिंग माय वीडियो. अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब अवश्य करें।